नमर देखते हैं हम लोग 30 क्या कहा रहा है solve the following system of equation ग्राफिकली यह दो equation दिया है इनको ग्राफिकली solve करना है फिर क्या कहा रहा है also find the area of the region bounded by these two lines इन दो lines and y axis चली देखते हैं हम लोग तो हमारे पास फैला equation दिया हुआ है 2x minus 3y plus 6 equal to 0 ठीक है अचा यह first equation है और दूसरा equation है 2x plus 3y minus 18 equal to 0 चली यहां से solve करते हैं इन दोनों कुदर ले जाएंगे तो यहां 2x equal to में आ जाएगा plus 3y minus 6 यानि x equal to में आ जाएगा 3y minus 6 by 2 यह न है चली अब इसके बाद देखिए हम लोग यहां पर put करते हैं y equal to 0 x equal to 2 हो जाएगा 3 into 0 minus 6 by 2 यही minus 6 by 2 कटके आपका minus का 3 आ जाएगा ठीक है चली अब इसके बाद देखिए फिर हम लोग put करते हैं y equal to 2 तो y equal to 2 put करते हैं x equal to क्या हो जाएगा 3 into 2 minus 6 by 2 6 minus 6 यानि की 0 by 2 और 0 by 2 यानि की 0 चलीए मैं इसके लिए यहां पर इसका चार्ट बना देता हूँ ठीक है चलीए यहां पर अब देखिए x y y का जब हमने 0 put के हैथ x का minus 3 और y का 2 put के हैथ x का 0 यह होगा अब चलीए दूसरे वाले equation से देखते हैं यह second वाले equation से हम लोग यहां से लिख सकते हैं कि 2x equal to में plus का 18 minus का 3y यानि x equal to में 18 minus 3y by 2 अब चलीए यहां put करते हैं put y equal to में 2 तो x equal to हो जाएगा आपका 18 minus 3 into 2y में 2 तो यह दोखो ना 2,3,6 18 में से 6 को सब्टेट करेंगे तो आपका 2L और y में 2 यह 6 आगया ठीक है put करते हैं y equal to में 4 तो x equal to में हो जाएगा 18 minus 2 into में 4 sorry 3 into में 4 और y में 2 तो क्या हो जाएगा 4,3,12 18 में से 2 जाएगा 6,6 by 2 करके यहां पे 3 आजाएगा चलिए अब इसके लिए भी मैं यहां यहां पर एक चार्ठ बना लेता हूँ ठीक है चलिए अब ध्यान से देखना X Y जब हमने Y का 2 put किया है X का value 6 मिले है जब हमने Y का 4 put किया है X का value 3 मिला है Y का हमने 4 put किया X का value क्या मिला है 3 मिला है चलिए अब इसके बाद हम लोगे इसका graph यहाँ बना पर यह मैं यहाँ X access ले लेता हूं और इस पर मैं यहाँ y axis ले लेगा हूँ, ठीक है ध्यान से देखो, यह हो जाएगा आपका x, इधर आपका x dash y, और यहाँ पर हो जाएगा आपका y dash, देखियो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, काफी है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, काफी है, चलिए देखिया अब इसका ग्राफ बनाते हैं, तो देखो, दिया है x का minus 3 y के 0, minus 3, और 0, यहाँ हो जाएगा, फिर आपका x का 0, y के 2, यहाँ हो जाएगा, इन दोनों से होकर जाने वाले line की बात करेंगे, तो यह कुछ इस तरह से जाएगा ना, ऐसे ही जाएगा, चलिए, इसका हम लोग यहाँ पर equation लिख देते हैं, तो इसका equation क्या है, इस line का equation हमारे पास दिया हुआ था, 2x minus 3y, plus 6 equal to 0, अच्छा, दूसरा वाला देखते हैं, यहाँ x का 6, y के 2, x का 6, y के 2, फिर x का 3, y के 4, ठीके, और इन दोनों से ओकर जाने वाले line की बात करेंगे, तो कुछ इस तरह से जाएगा, ऐसे ही न जाएगा, जी, बिल्कुल ऐसे ही जाएगा, चलिए, और इसका equation क्या है, तो इसका था, 2x plus 3y minus इसका 18 equal to 0, यही न था, चलिए, तो यहाँ पर intersect कर रहा है, तो इसका solution क्या हो जाएगा, तो यहाँ से हो जाएगा, आपका x equal to 3, y equal to 4, और यहाँ आपके question में यह भी कर रहा है, कि इन दोनों line और y-axis से bounded, जो triangle बन रहा है, उसका area find करना, तो यही न बन रहा है, यह दोनों जाएगा, तो अब देखो क्या हो जाएगा, यहाँ देखते हैं, तो लिख सकते हैं, area of triangle a, b, c, equal to, में, क्या होगा, 1 by 2 base into height, यानि 1 by 2 आपका b, c, into में, ad हो जाएगा, तो base देखो कितना है, 1 by 2, b, c, यहाँ कितना है, 1, 2, 3, 4 unit है, और ad आपका कितना है, 3 unit है, तोई दिक समझ गया है, कोई दिक्कत नहीं है, next